जय श्री कृष्णा, राधे राधे। ज़्यादातर हमारे घरों में फिटकरी ज़रूर होता है, क्योंकि फिटकरी एंटीसेप्टिक के रूप में भी इस्तेमाल होता है और नकारात्मक ऊर्जा को सोखने के लिए या फिर उसको दूर करने के लिए भी इस्तेमाल होता है। वैसे तो फिटकरी एक खड़े नमक की तरह दिखता है, टुकड़ा होता है और इसके पाउडर भी मिलते हैं, नहीं तो आप पाउडर कर सकते हैं। अगर हम आपको आज चूँकि बहुत सारे प्रयोग बताएंगे। देखिए, फिटकरी का प्रयोग से आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है और कई तरह की समस्याओं से आप बचे रहते हैं। वैसे तो अगर कटफट जाए तो खून को रोकने के लिए भी फिटकरी का प्रयोग होता है, इसीलिए तो बहुत पहले समय से ही जब पुरुष सेव करते हैं तो फिटकरी का यूज किया जाता है। वैसे तो देखिए, आज हम आपको फिटकरी के कुछ खास प्रयोग बताएंगे जो आपके जीवन के नकारात्मक ऊर्जा और दरिद्रता को दूर करेगा, आपकी परेशानियों को समाप्त करेगा। तो आइए जानते हैं वो फिटकरी का प्रयोग जो आपके जीवन की परेशानियां समाप्त करेगा। चलिए सबसे पहले जानते हैं आपके नौकरी और व्यवसाय में तरक्की के लिए आप फिटकरी का प्रयोग कैसे करेंगे। देखिए, तंत्र शास्त्र कहता है कि अगर दुकान या ऑफिस में मंदी हो, आपका सही से नहीं चल रहा है, पड़ोसी के दुकान तो बड़े चलते हैं पर आपके नहीं चलते, ग्राहक आते ही नहीं, तब एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। अगर आपका दुकान सही से ना चले तब एक काले रंग का कपड़ा ले लें। काला कपड़ा आपके घर में होगा, कोई भी कपड़ा ले लें, पुराना भी चलेगा, पर काला रंग का लीजिएगा। अब इस कपड़े में फिटकरी का एक डली यानी टुकड़ा रखें, अपने दुकान ऑफिस के मेन दरवाजे पर बाहर की तरफ से शनिवार, मंगलवार, रविवार किसी भी दिन बांध दें। नकारात्मक ऊर्जा भी दूर होगी, आपके व्यापार में धीरे धीरे देखिएगा तरक्की होने लगा है और धीरे धीरे आपके जीवन की समस्या भी समाप्त होने लगेगी। कई बार क्या होता है, घर में कलह क्लेश बहुत होते हैं, पति पत्नी के बीच बनती ही नहीं, झगड़े, लड़ाई, वाद विवाद, बहुत सारे टेंशन। एक छोटा सा काम करें, ये प्रयोग आप किसी भी दिन कर सकते हैं। रात में सोने के पहले आप जिस बेड पे सोते हैं आप लोग, पलंग के नीचे एक कांच के ग्लास में पानी ले लें और उसमें एक फिटकरी का टुकड़ा डालकर रख दें। अगली सुबह उस पानी को पीपल के पेड़ में डाल दें। अगर पीपल का पेड़ ना मिले तो किसी भी बड़े बड़े पौधे में डालिएगा। घर की कलह कलश दूर हो जाएगी और आपस में प्रेम बढ़ने लगेगा। ऐसा आप लगातार कुछ दिनों तक करें, पंद्रह दिन, बीस दिन, आप देखिएगा आपको रिजल्ट मिल जाएंगे पॉजिटिव। अब इस ज़माने में नौकरी की समस्या भी परेशान कर रही है, कोरोना वायरस का वक्त है तो बहुत सारे बच्चों को जॉब के लेकर बहुत टेंशन है। तो अगर आप चाहते हैं कि इंटरव्यू में सफलता मिले, एक जॉब मिल जाए, तो सबसे पहले एक छोटा सा काम करें, फिटकरी के छोटे छोटे पांच टुकड़े ले लें, याद रखिए पांच टुकड़ा, और आपको छः नीले पुष्प यानी ब्लू कलर के पुष्प लेने हैं छः, और एक कमर में बांधने वाला बेल्ट, एक नया बेल्ट ले लें, मिलता है बच्चे लोगों का भी, कोई भी एक ले लें। अब इन सभी चीज़ों को किसी भी दिन, खासकर अगर मंगलवार का दिन हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, देवी माँ के मंदिर में जाकर वहाँ पर रख दें।
आपके जीवन की समस्या दूर हो जाएगी। जो लड़की लोग का बेल्ट होता है वही वाला लीजिएगा, फिर बाद में आप चाहें तो इस बेल्ट को कन्या को दे दीजिएगा। और जो पुष्प हैं उसको बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें, जो फिटकरी है उसको अपने पास रख लें, आपको सफलता ही सफलता मिलेगी। कर्ज एक ऐसी समस्या है जिसमें अगर आप एक बार फंस जाएं तो निकलना लगेगा जैसे बहुत ही मुश्किल काम है। और इस ज़माने में कर्ज की समस्या से लगभग हर कोई परेशान है। फिटकरी का एक छोटा सा प्रयोग आपको कर्जों से भी बाहर निकालता है। क्या करेंगे? देखिए, फिटकरी का प्रयोग बुधवार के दिन अगर किया जाए तो जल्दी लाभ देगा, जो हम अभी आपको प्रयोग बताएंगे कर्ज से मुक्ति के लिए। आपको चाहिए होगा थोड़ी सी फिटकरी, फिटकरी के ऊपर सिंदूर छिड़क दें, पान के पत्ते पर लपेट कर कलावा बांध दें, पान का पत्ता ले लें, उस पर फिटकरी रखें टुकड़े और उस पर सिंदूर एक चुटकी डाल दें, उसके बाद लाल कलावा से उसको बांध दें। शाम के वक्त पीपल के नीचे किसी भारी चीज़ से, पत्थर वगैरह से ले जाकर आप दबा दीजिए। तीन बुधवार लगातार करें, कोई देखे नहीं, टोके नहीं, क्योंकि ये टोटका है। एक बात याद रखिएगा, आप अपने किचन में, रसोई में एक कांच के बाउल में, छोटी सी कटोरी में एक फिटकरी का टुकड़ा रख दें तो क्या होगा, तमाम निगेटिव एनर्जी किचन में किसी भी सामग्री में न जाके उस फिटकरी को, वो फिटकरी जो है वो सोख लेगा और फिर आप सभी स्वस्थ और मस्त रहेंगे। एक ऐसा प्रयोग जिसका कोई काट ही नहीं है। कई बार क्या होता है, ऐसी इच्छा होती है जो पूरी ही नहीं होती, तब आप उसके लिए एक छोटा सा काम कीजिए, किसी भी शनिवार के दिन कर सकते हैं। आपको एक रुमाल लेना है। अब रुमाल के ऊपर एक फिटकरी का टुकड़ा रखें। रुमाल किसी भी रंग का हो सकता है, सफ़ेद भी हो सकता है, किसी भी कलर का। अब लगातार सात दिनों तक अपने साथ लेकर ही, यानी कि अपने तकिए के नीचे रख लीजिए और रहने दीजिए सात दिनों तक। सोने से पहले उस रुमाल को अपने हाथ में रखें और अपने मन की इच्छा कहें और फिर तकिए के नीचे सो जाएं। इस तरह से सात दिनों तक करें। अब जब आप सात दिनों तक लगातार ये प्रयोग करते हैं, फिर उस रुमाल से उस फिटकरी को निकाल कर किसी साफ सुथरी जगह पर एक गड्ढा करके उसको डाल दें और उसके ऊपर एक तुलसी का पौधा या आम का पौधा लगा दें और उसमें पानी वगैरह देते रहें। जैसे जैसे पौधा बड़ा होता जाएगा, आपकी मनोकामना भी पूर्ण होती चली जाएगी। 20 से 25 दिनों के अंदर ही आपको इसके रिजल्ट दिखने लगेंगे। तो ये प्रयोग आप ज़रूर करें, आपको चमत्कारिक लाभ होंगे। हमारे शास्त्रों में वैसे तो बहुत सारी जानकारी दी गई है, उसमें से एक जानकारी ये भी है, अगर धन की देवी लक्ष्मी आपसे रुष्ट हो जाएं तो रोज़ रात में सोने के पहले फिटकरी से अपने दांतों को मांजें या फिर फिटकरी मिला हुआ पानी से कुल्ला करके फिर सो जाइए।
ऐसा करने से आपकी जो माँ लक्ष्मी हैं वो भी आपसे प्रसन्न होती हैं, आपका शरीर भी स्वच्छ रहता है। आप चाहें तो नहाने के पानी में भी फिटकरी एक बार घुमा लें, फिर फिटकरी को रख दें। इस तरह से आप उस पानी से नहा सकते हैं। आपका शरीर भी स्वस्थ रहेगा और आपका मन भी स्वस्थ रहेगा। पोछा लगाने के बाल्टी के पानी में अगर फिटकरी डालकर आप पोछा लगवाते हैं तो वास्तु दोष दूर होता है, नकारात्मक ऊर्जाएँ समाप्त होती है। कई बार क्या होता है, आपके घर परिवार में लगता है जैसे किसी की नज़र लग गई है, तब ऐसे में एक छोटा सा काम करें। जो व्यक्ति नज़र दोष से पीड़ित है उसके सर से लेकर पैर तक एक छोटा सा फिटकरी का टुकड़ा ले लें, सात बार उल्टा वार ले एंटी क्लॉकवाइज। अब तलवे पर फिटकरी जरूर लगाइएगा जब भी आप उसको वारेंगे, और फिर इसको जला दीजिए, आग में जला दे। ऐसा करने से बुरी नज़र का असर खत्म हो जाएगा। अगर किसी ने कुछ किया होगा तो वो वापस से उसी के पास चला जाएगा और जीवन की बहुत सारी समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी। लेकिन देखिए, आज हम अगर सिंपल तरीके से आपको दस बातें बताएंगे। पहला, अगर डरावने सपने आते हैं तो अपने बिस्तर के नीचे काले कपड़े में फिटकरी का टुकड़ा बांध कर रखें, बुरे सपने आना बंद हो जाएगा और भाग्य का भी साथ मिलने लगेगा, तंत्र मंत्र क्रियाएं समाप्त हो जाएगी। इसे आप कुछ दिन में ये पानी पानी होने लगेगा तो इसको फेंक दें गंदे नाले में और फ्रेश रख लीजिएगा। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, बार बार नींद में डरते हैं, तो बच्चों के सिरहाने भी आप मंगल या बार या रविवार के दिन फिटकरी के टुकड़े रख सकते हैं, बच्चे डरेंगे नहीं। तीसरी बात, अगर आपका दुकान व्यवसाय नहीं चलता या लगता है कि तंत्र क्रियाएं हैं, बाधाएं आती है, बहुत सारे पैसे ब्लॉक हो गए हैं, बहुत सारी मुश्किलें होती है, तब एक काले कपड़े में फिटकरी बांधकर अपने व्यवसाय स्थल पर लटका दें। छोटा सा टुकड़ा छोटा सा कपड़े में लटका दीजिएगा किसी भी शनिवार को। अगर घर परिवार में बहुत ज़्यादा झगड़ा हो तब जो परिवार का मेन व्यक्ति है अपने पलंग के नीचे एक लोटा पानी में फिटकरी डालकर रख दे और सुबह में उसको पीपल के पेड़ में अर्पित कर दे तो कलह क्लेश समाप्त। अगर आपका घर का जो मकान का खिड़की है, दरवाज़ा है, बालकनी में है, जो ऐसे स्थान पे खुले जहाँ खंडहर की तरह मकान है, जिस मकान में कोई नहीं रहता है, या फिर प्लॉट पड़ा है, खाली ज़मीन है, बरसों से बंद है, तो ऐसे जगह जो है भूत प्रेत के कब्जे होते हैं, निगेटिव एनर्जी ज़्यादा होती है, तो ऐसे खिड़की में दरवाजे के पास आप फिट फिटकरी का टुकड़ा जरूर रखें। नकारात्मक ऊर्जा को सोख लेगा और आप लोग सुरक्षित रहेंगे। अब देखिए, कई बार होता है कि नज़र दोष जल्दी लगती है, हालांकि इसके बारे में हमने विस्तार से बताया, तो आप इस फिटकरी से उनको नज़र उतार कर जो व्यक्ति को नज़र लगा है आग में जला दें। अगर आप अपने दांत मांजते हैं तो धन लाभ। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें और आपके कमेंट्स का भी हमें इंतज़ार रहेगा। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट पर भी आ सकते हैं। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप चाहें तो गूगल पर भी हमारे वेबसाइट granddharmasanmarg.com सर्च कर सकते हैं। वेबसाइट अब आपकी अपनी भाषा में उपलब्ध है। किसी भी भारतीय भाषा में वेबसाइट का आनंद उठाएं। धन्यवाद।